Hello guys, welcome to the airline manager game play. तो आज की वीडियो में हम देखने वाले कि Alliance क्या है, Alliance कैसे काम करता है, Alliance की रैंकिंग किस बेस पर होती है, मतलब सब कुछ Alliance के बारे में जितने जितने भी आपके डाउट्स है वो हम इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। तो अभी आप देख सकते हो कि मैंने एक Alliance का पेज ओपन कर रखा है जो Airline manager का ही खुद का ही है। तो अभी इसमें सब कुछ दे रखा है पहले से ही, बट मैं सिर्फ उसको एक्सप्लेन करूँगा और कुछ पॉइंट्स ऐड भी करूँगा अपने तरफ से, तो ताकि सबको समझ में आए कि Alliance क्या है और Alliance कैसे काम करता है और उसकी रैंकिंग किस बेस पे होती है और रैंक करने के बाद हमें क्या मिलेगा, राइट, वो भी होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा है कि how Alliance work. तो यहाँ पे लिखा है Airline manager जो गेम है अपना, वो आपको Alliance बनाने के लिए चांस देता है कि आप वहाँ पे Alliance बना सकते हैं। और Alliance कैसे बनाना है उसका मैंने वीडियो पहले से ही बना रखा है, आपने अगर नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से देख लेना। तो देखिए, आप Alliance एक तो पहले Alliance सिर्फ आप प्रोफेशनल मोड में ही बना सकते थे, अभी उन्होंने डेवलपमेंट करके आप इसमें टाइकून में बना सकते हो और प्रो मोड में भी बना सकते हो। तो सिंपली Alliance क्रिएट करना बहुत ही आसान है। सिंपली आप देख सकते हो स्क्रीन पे जहाँ पे Alliance का ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे Alliance बनना है। सेम मैंने एक्सप्लेन भी किया है अपने वीडियो में, तो आप वहाँ से देख सकते हो। अभी Alliance क्या होती है, अब बहुत से लोगों को अगर पता नहीं है तो मैं बता दूँ। Alliance होता है कि एक आप किसी के साथ बिजनेस कर रहे हो, मतलब अब हम जनरल लाइफ में पार्टनरशिप बोलते, पार्टनरशिप भी बोल सकते हैं उसको, कि हम पार्टनरशिप, बहुत सारे पार्टनर हैं और एक मिलके एक गेम खेल रहे हैं या फिर एक एयरलाइन चला रहे हैं, ऐसे बोल सकते हो कि ये क्या बोल रहे हैं, the alliance are group of several players, मतलब एक बहुत से लोगों का एक ग्रुप होता है around the their interest and interested being alliance to be part of community player will allow benefit from all valuable advice. और अभी क्या होता है, हम सब लोग एक साथ मिलके खेल रहे तो हमारे हम किसी को हेल्प कर सकते हैं, किसी की एडवाइस ले सकते हैं, कि एक दूसरे से बात कर सकते हैं Alliance में, ताकि हमें ग्रो हो सके अच्छे से। Being a part of alliance allow you communicate easy, वही सेम कि हम एक दूसरे से अच्छे से बात कर सकते हैं, ईजीली बात कर सकते हैं और एक दूसरे को एक दूसरे को गाइड कर सकती है, ऐसे खेलो वैसे खेलो, राइट। तो ये Alliance का फ़ायदा होता है, राइट? तो create an alliance by going, अब आपको पता, सबको पता है कि Alliance कैसे क्रिएट करना है, मैंने सेम बताया कि आपको देखिए अगर आपको Alliance क्रिएट करना है सेम मेनू में जाना है, being a member of alliance you will have possible to create one. अगर आप किसी किसी और Alliance में के मेंबर नहीं हो तभी आप एक Alliance क्रिएट कर सकते हो। अगर आप पहले से ही मेरे Alliance के मेंबर हो तो आप खुद की Alliance नहीं बना सकते जब तक आप उस Alliance में, अगर आपको खुद की Alliance बनानी है तो आपको किसी और जो जिस जहाँ पे भी आपने Alliance ज्वाइन कर रखा है वो उसको छोड़ना पड़ेगा, तभी आप खुद की Alliance बना पाओगे। और खुद की Alliance बनाने के लिए आपको हंड्रेड एम कॉइन देने पड़ेंगे, उसका कॉस्ट है हंड्रेड एम कॉइन लगेंगे, फिर उसके बाद ही आप अपना Alliance बना पाओगे।
अगर आपने फीस पे कर दी तो आपको सिंपली Alliance को बनाना है। तो सिंपली आपको अपने नाम डालना है आपके Alliance का यहाँ पे ऊपर, इसका एक एक्रोनम मतलब इसका शॉर्ट फॉर्म क्रिएट करना है ताकि सबको पता चले। Alliance का डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो, ईजी मतलब ऑप्शनल है, अगर डालना है तो डाल सकते हो, नहीं तो नहीं। यहाँ पे वहाँ पे एक फिर विजिबिलिटी यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट कर सकते हो, और यहाँ पे लैंग्वेज आप इंटरनेशनल रख सकते हो, इंग्लिश हिंदी कोई भी आपको जो चाहिए। और यहाँ पे Alliance का कंट्री ऑफ Alliance भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है, आप देख सकते हो। और join and public alliance and private. अभी आप, अगर आपके पास ए एम कॉइन नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, किसी और की Alliance ज्वाइन कर सकते हो। देखिए आप सिंपली आपको ज्वाइन बटन पे क्लिक करना है Alliance में जाके, तो वहाँ पे यहाँ, यहाँ पे आपको बहुत सारी Alliance दिख जाएगी। आप, आप खुद ही आप, वहाँ पे आपके बहुत सारे ऑप्शन भी मिल जाएंगे कि आप अ, किसी कंट्री के स्पेसिफिक कंट्री की भी Alliance ज्वाइन कर सकते हो या फिर इंटरनेशनल Alliance भी सकते हो। देखिए यहाँ पे इतनी सारी Alliance दी है तो आप किसमें से एक कोई भी Alliance क्लिक करके वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। तो ये ज्वाइन करना तो बहुत ईजी होता है, क्रिएट करना भी ईजी होता है, राइट। और अगर कुछ मैसेज भी लिखना है तो आप यहाँ पे मैसेज लिख के अपना इन्विटेशन सेंड कर सकते हो। यहाँ पे अब दो Alliance होती है, एक पब्लिक होती है और प्राइवेट होती है। तो पब्लिक में क्या होता है <clears throat> कि आप अपने इनविटेशन सेंड कर दिया वो तुरंत एक्सेप्ट हो जाएगा किसी भी Alliance के लिए। अब अगर कोई Alliance प्राइवेट है तो आपका इनविटेशन पहले उधर जाएगा, वो फिर जो डायरेक्टर है जिसने Alliance बनाई है वो देखेगा कि हाँ इस बंदे को हमें Alliance में लेना है या नहीं लेना है। अगर उसको लगा कि आ, उसे हमें Alliance में लेना चाहिए तभी वो आपको Alliance में लेगा, अदरवाइज वो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देगा। अभी हमारी जो Airline Alliance है वो पब्लिक है तो कोई भी वहाँ पे ज्वाइन कर सकता हो। तो अभी देखो Alliance एक रैंक, अब इसकी रैंक कैसी होती है, इसकी रैंक होती है एक Alliance Ranking होती है तो Miles पे होती है। Miles क्या चीज़ है, Miles एक आप बोल सकते हैं कि जितने हम Miles एक पॉइंट्स बोल सकते हैं उसको कि हम कितने पॉइंट्स क्रिएट करें। अब ये पॉइंट किस बेस पे क्रिएट होते हैं ये भी मैं आपको बता, आप देखते हैं यहाँ पे एक Miles दिए हुए, तो ये पॉइंट्स किस बेस पे वो लोग हमें असाइन करते हैं। The miles alliance divide into two component. अभी ये जो Miles है दो कंपोनेंट्स में डिवाइड किए गए, मतलब जो पॉइंट माइल को हम एक एटलीस्ट पॉइंट बोल सकते हैं कि एक Airline manager के पॉइंट्स हैं, और ये पॉइंट दो बेस पे उन्होंने डिवाइड कर रखे हैं कि उसको डिवाइड कर रखे, मतलब हम पॉइंट किस बेस पे देंगे। तो दो पॉइंट क्या है, तो player miles depend on the quality of your open line, thus more incidents line has less miles earn. Conversely a route with no incidents and regular pax flight will earn more miles. अब ये क्या बोल रहा है, अगर आपके इसमें ज़्यादा इंसिडेंट्स होते हैं, आपकी जो एयरलाइंस है उसमें ज़्यादा इंसिडेंट्स हो रहे हैं, आपकी जो फ़्लाइट्स हो रेगुलर नहीं है, रोज़ आपकी फ़्लाइट फ्लाइट नहीं करते, तो आपको लेस Miles मिलेंगे, लेस पॉइंट मिलेंगे। अगर इसलिए आपको मैं बोल रहा हूँ कि आप, आपको रिकमेंड, अगर ये तो अब Alliance में है इसलिए नहीं, अपने रेगुलर भी अपने एयरक्राफ्ट का मेंटेनेंस करना चाहिए। देखिए अपने मेंटेनेंस को हमेशा करते रहना चाहिए अपना, कोई भी आपके इसमें इंसिडेंस नहीं, ट्वेंटी के ऊपर वियर नहीं जाना चाहिए। आप अगर ट्वेंटी के ऊपर वियर जाता है तो आपको उसको मेंटेनेंस करवा लेना है, तो मेक श्योर करके आप इंसिडेंस ना करें। अब सेकंड एक तो पॉइंट हो गया कि हमें मेंटेनेंस रेगुलर करना है, उसके ऊपर हमारा एक Miles का डिपेंड है। और सेकंड एक है यहाँ पे दिखाएगा हार्मनी कोएफिशिएंट डिपेंड। Is depend on the diversity of line of your alliance to maintain this coefficient. The members of the alliance will to favor diversity of line on their respective network in order. अभी फॉर एग्जांपल देखिए, अभी ये क्या बोला है कि एक तो हो गया कि हमारे मेंटेनेंस हमें रेगुलर करना है तभी हमारा Miles हमें मतलब हमें पॉइंट मिलेंगे। दूसरा एक हार्मनी कोएफिशिएंट। अभी हार्मनी कोएफिशिएंट क्या है, इसमें एक थोड़ा इस जो फिगर दिख रही है उसमें थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन किया, आप देख सकते हो। देखिए अब कोई एक बंदा है, मैं फॉर एग्जांपल देखिए हमारे Alliance में दो बंदे हैं, ओके। अभी मेरा रूट है ए टू बी, अब ए ए टू बी कोई भी हो सकता है, फॉर एग्जांपल दिल्ली से मुंबई, ओके। अभी मेरा रूट है दिल्ली से मुंबई, अभी कोई और बंदा मेरे Alliance में जुड़ जाता है, ये ये वो नीचे वाला बंदा मेरे Alliance में जुड़ गया, तो इसने भी क्या किया, इसने भी सेम रूट ले लिया दिल्ली से मुंबई, तो हमारे Miles कम हो जाएंगे क्योंकि हम दोनों एक ही रूट पे चल रहे हैं। तो इसमें इसको हम ये बोल सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट रूट होनी चाहिए हम दोनों के भी। अभी फॉर एग्जांपल अभी इस हमने इसको रिजेक्ट कर दिया और तीसरा बंदा आ गया, तो इसका देखिए सी टू डी है, मतलब मेरा अगर दिल्ली से मुंबई है तो इसका दिल्ली से बेंगलोर है, या फिर मुंबई से बेंगलोर है, कोई एक डिफरेंट रूट है, हमारा रूट सेम नहीं है। जैसे अगर हमारा रूट सेम हो गए तो देखिए मेरे Miles डिक्रीज हो गए, अगर हमारा रूल्स अगर डिफरेंट डिफरेंट है तो हम हमारे Miles बढ़ जाएंगे। देखिए यहाँ पे बढ़ गए और यहाँ पे यहाँ पे डिक्रीज हो गए, क्योंकि यहाँ पे हमारे रूट सेम थे, ए बी ए बी, और इधर जो था ए बी था और ए सी डी था, देखिए, तो इसलिए हमारे Miles ज़्यादा बढ़ गए। तो ये डिपेंड है कि आपके रूट सेम नहीं हो। अभी फॉर एग्जाम्पल हमारे रूट में, हमारे एयर Alliance में पचास लोग हैं, अगर पचास में से जितने रूट हमारे सेम रहेंगे इतने लोगों के, तो उतना हमारा Miles कम जनरेट होगा, हमारा हमारे उतने पॉइंट हमें कम मिलेगा और हमें हमारी रैंकिंग डाउन होती जाएगी। तो ये होता है हार्मनी रेशियो और जो होता है मेंटेनेंस, दो, दोनों दोनों के ऊपर हमारे Miles जो हमारे पॉइंट्स है वो डिपेंड है। तो हमें नोट लेना है कि जो हमारे रूट्स है वो सेम, ज़्यादातर अभी सेम मैक्सिमम तो सेम ही हो गए चलेगा, इतना कुछ नहीं, बट मैक्सिमम सेम नहीं होनी चाहिए। सब लोग डिफरेंट डिफरेंट रूट ले ताकि हमारे Alliance भी रैंक कर सके, राइट। तो अभी यहाँ पे आप आपकी Alliance डिलीट भी कर सकते हो, राइट, कि और यहाँ पे एक, एक तो ऑप्शन है कि आप अपनी Alliance डिलीट कर दो और अपने Alliance का डायरेक्टर किसी और को बना दो। फॉर एग्जांपल मैं अपनी Alliance को चला नहीं पा रहा हूँ तो मैं किसी और को भी मेरी Alliance का मेंबर डायरेक्टर बना सकता हूँ। और यहाँ पे दूसरा एक ऑप्शन मिलता है हमें परचेस असिस्टेंस। तो अभी क्या होता है, अभी हम Alliance में तो किसी और मेंबर की हेल्प कर सकते हैं, उसको उसकी जो एयरक्राफ्ट की कॉस्ट है उसका टेन टू फोर्टीन परसेंट हम उसको पे कर सकते हो। अभी फॉर एग्जांपल आपको ये एयरक्राफ्ट खरीदो तो आपको सिर्फ उसका eighty six point four ही परसेंट पे करना पड़ेगा। फिर आपको आप रिक्वेस्ट कर सकते हो कि Alliance मेंबर को कि मुझे उस जो रिमेनिंग अमाउंट है वो मुझे मुझे दे दे। तो मैं आपको रिकमेंड, देखिए अब इसका फ़ायदा सिर्फ आप में, आप एक दिन में सिर्फ एक ही बार ले सकते हो, तो इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा एयरक्राफ्ट परचेस करने की कोशिश करो। लाइक अभी एक, एक साथ पाँच छः एयरक्राफ्ट परचेस कर दो, फिर उसका एटी सिक्स परसेंट आप पे करो, जो बचेगा फिर वो Alliance मेंबर पे करेंगे या फिर मैं खुद पे कर दूंगा पूरा का पूरा। तो इसमें आप डोनेट मैक्स भी कर सकते हो और थोड़ा थोड़ा भी कर, देखिए यहाँ पे डोनेट मैक्स है, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा, मतलब आपके पास पैसे नहीं तो आप थोड़ा भी पे कर सकते हो, अगर आपके पास पैसे है तो आप पूरा का पूरा भी पे कर सकते हो। लेकिन ये सिर्फ ट्वेंटी फोर आवर्स में एक ही बार कर सकते हो, तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप एक साथ ज़्यादा से ज़्यादा एयरक्राफ्ट परचेस करें तो आपके आपको पूरा फ़ायदा मिले Alliance का। देखिए आप यहाँ ऐसे ऑप्शन आएगा आपको जब आप एयरक्राफ्ट परचेस करोगे तो अभी यहाँ पे एक ऑप्शन है कि परचेस थ्रू Alliance, तो आप ये सिर्फ आपको यहाँ पे क्लिक करना है तो आपको यहाँ पे परचेस का आ, मिल जाएगा ऑप्शन। तो हमें उधर रिक्वेस्ट आ जाएगा तो हम लोग उसको पे कर देंगे। अभी इसमें एक दिक्कत होती है कि अभी फॉर एग्जांपल आपने कोई रिक्वेस्ट कर दी, उसका आपको चाहिए आपने एटी सिक्स परसेंट पे कर दिया और आपको सिर्फ दस मिलियन चाहिए आपको। फॉर एग्जांपल अभी ये रिक्वेस्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए वैलिड होता है, ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद वो रिक्वेस्ट लैप्स हो जाता है, मतलब कैंसिल हो जाए। अभी ट्वेंटी फोर आवर्स में सिर्फ आपको फाइव मिलियन ही मिल गए उस अपने Alliance के मेंबर की तरफ से सिर्फ फाइव मिलियन का असिस्टेंस मिल गया। तो जो रिमेनिंग फाइव मिलियन है वो आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएगी। अगर आपके अकाउंट में पैसे ही नहीं है तो आपके जो अकाउंट का बैलेंस वो माइनस में चला जाएगा। तो जब आप इनकम करोगे तो पहले वो डिडक्ट हो जाएगा। तो इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको कोई और डाउट है तो मुझे कमेंट करें, मैं उसका जवाब दे दूंगा, और कोई पॉइंट्स मिलते तो मैं उसके बारे में भी वीडियो बनाऊंगा। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.